सागर भाई, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम किसी वेबसाइट पर जाते हैं और वो वेबसाइट बोलती है कि हम आपके कुकी इस्तेमाल करेंगे। बहुत सारे वेब पेजेस पे एक नोटिफिकेशन आता है आजकल, वेबसाइट विजिट करते हैं। मुझे नहीं पता कितने लोग आजकल वेबसाइट्स विजिट करते हैं, क्योंकि आजकल इंटरनेट का मतलब सिर्फ यूट्यूब, फेसबुक, व्हाट्सएप ही बनकर रह गया है। अब धीरे-धीरे ये फैशन जा रहा है कि लोग वेब पेजेस को सर्व करें, लेकिन आज भी बहुत लोग वेब पेजेस को सर्व करते हैं, वेब को सर्व करते हैं। तो वहां पर कई बार आपने देखा होगा वेबसाइट्स में लिखा होता है कि नोटिफिकेशन आता है एक कि ये वेबसाइट Cookies को इस्तेमाल करती है, आप एग्री करते हैं इस चीज़ से, आप अलाउ करते हैं, एग्री करते हैं, तो वो चला जाता है पॉपअप। लेकिन लोग उस पर ध्यान नहीं देते कि भाई वो है क्या चीज़ और वो किस लिए आपसे ऐसे पूछता है। आज मैं बात करने वाला हूं इस चीज़ के बारे में। सबसे पहले ये समझते हैं कि ये Cookies क्या होता है। Cookies एक फाइल होती है जो कि आपके ब्राउजर से बनती है और आपके कंप्यूटर में सेव रहती है, आपके लोकल स्टोरेज में सेव रहती है। इसमें आप आपके बारे में बहुत सारी जानकारी, आपकी जितनी भी इंफॉर्मेशन जो आप सर्व करते हो सारी इंफॉर्मेशन उसमें होती है, वो होल्ड करती है। अब वो क्या-क्या इंफॉर्मेशन होल्ड करती है, जी मैं आपको बताता हूं। वो ये होल्ड करती है कि आपने पिछले पहले कौन से वेब पेजेस सर्व किए हैं, आपने कौन से वेब पेज पर कितना वक्त बिताया है, आपने उससे पहले कौन से लिंक सर्व किए हैं, आपकी जितनी भी जानकारी, आपका एड्रेस वगैरह, मतलब बहुत सारी जानकारियां, ज्यादा निजी जानकारियां नहीं, लेकिन आपका अगर मैं कहूं मोटे-मोटे तौर पर तो आपका ब्राउजिंग बिहेवियर वहां पर रहता है और बहुत सारी जानकारी रहती है, बहुत सारी रहती है। पहले तो बहुत रहा करती थी, फिर मॉडिफिकेशंस हुए, पासवर्ड वगैरह भी रहते थे पहले तो, और बहुत सेंसिटिव इंफॉर्मेशन भी रहती थी। तो ये चीज कोई भी वेबसाइट क्यों कलेक्ट करना चाहेगी, क्यों देखना चाहेगी? वो इसलिए कि उस वेबसाइट पर वो आपको वही ऐड दिखाएंगे या उस वेबसाइट पर आपको वो वही न्यूज या वही कंटेंट सबसे पहले दिखाएंगे जिसमें आप ज्यादा इंटरेस्टेड हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप किसी न्यूज वेबसाइट पर गए हैं और वो आपसे बोलता है कि हम आपकी Cookies को इस्तेमाल करेंगे और आप उसे अलाउ कर देते हो, तो वो आपको वही न्यूज दिखाएंगे जिसके बारे में आप इंटरेस्टेड हो। वो ये देखेगा कि इस वेब पेज पे, इस वेबसाइट पे आने से पहले आपने किस बारे में, किस न्यूज के बारे में सर्च किया है, और वो वेबसाइट उसी न्यूज को लाकर आपके सामने रख देगी, क्योंकि वो ये बात जानती है कि आप उस न्यूज में ही इंटरेस्टेड हैं। अगर आपने इंडिया के बारे में न्यूज देखी हुई है तो आप उस वेबसाइट पर जाएंगे तो वो आपको डोनाल्ड ट्रंप के बारे में नहीं बताएगा, आपको इंडिया की ही वो बताएगा। अगर आप Cookies अलाउ कर देते हो तो ये चीजें एडवर्टीजमेंट दिखाने के लिए भी इस्तेमाल में लाई जाती हैं। आपने देखा होगा कि जब आप अमेजॉन पे कोई प्रोडक्ट सर्च कर रहे होते हो और आप किसी वेबसाइट पर जाते हो तो उसी प्रोडक्ट के ऐड आपको उस वेबसाइट पर नजर आते हैं।
समझ रहे हो, ये मार्केटिंग है, इसीलिए आपकी Cookies इस्तेमाल की जाती है। जो वेबसाइट आपसे ये पूछ रही है कि वो आपकी Cookies का इस्तेमाल करेगा, कुकी स्टोर करेगी, इसका मतलब वो वेबसाइट अच्छी है because वो आपसे परमिशन ले रही है। ये चीज़ कई सारी वेबसाइट विदाउट परमिशन भी करती हैं जो कि सही नहीं है। तो मैंने आपको बता दिया कि आपकी Cookies क्या होती हैं, Cookies इस्तेमाल करके क्या-क्या होता है, आपके बारे में कौन सी कौन सी जानकारी होती है। कई बार ऐसा होता है ना, हम किसी वेबसाइट पर ज़्यादा देर रुक जाते हैं तो इसका मतलब है कि हम उसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं, और हम किसी किस किस लिंक पर क्लिक कर रहे हैं, कौन से प्रोडक्ट हमारे कार्ट में डले हुए हैं, जी हाँ, कौन से प्रोडक्ट हमारे अमेजॉन के कार्ट पर डले हुए हैं, वो भी Cookies में स्टोर होता है। तो ये सारी जानकारियां लोग इकट्ठा करते हैं अपनी वेबसाइट पर और उसका फायदा उठा के आपको बेटर कंटेंट या बेटर एडवर्टीजमेंट शो करते हैं, जिससे चांसेस बढ़ जाते हैं कि आप उस प्रोडक्ट को खरीदें बिकॉज आप उसमें इंटरेस्टेड हैं। आई होप आपको पता चल गया होगा कि ये जो वेबसाइट कुकी की परमिशन मांगती है, ये क्यों मांगती है, ये क्या होता है। फिर भी अगर आपके कोई सवाल है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड तो आप मुझसे बेधड़क कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मुझे बड़ी खुशी होगी आंसर देते हुए। और जब सबसे ज़्यादा लाइक्स आएंगे जिस कमेंट पे, उसके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है, अगर आप एक इथिकल हैकर बनना चाहते हैं तो टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में वीडियो कोर्सेज हैं, हिंदी लैंग्वेज में मैंने बनाए हैं, जिन्हें आप डिस्क्रिप्शन से चेक कर सकते हैं, खरीद सकते हैं, कुछ सीख सकते हैं सिर्फ टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, जितने आप शायद दोस्तों के साथ पार्टी कर लेते हैं। मेरे चैनल पर फ्री की नॉलेज चाहते हो, कोई पैसा दिए बिना फ्री की नॉलेज चाहते हो, तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, क्योंकि मैं हर रोज टेक्नोलॉजी के बारे में एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आता हूं और ये चीज़ें बहुत रेयर हैं आजकल, तो मेरा चैनल काफ़ी यूनिक है। Uh, मुझे आप Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ बहुत ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ और वहाँ पर मैं लाइव स्ट्रीम वगैरह करता हूँ और लोगों से वन टू वन बातें करता हूँ। तो मेरे Instagram का लिंक भी आप, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.